गुलाब के पौधे पर लगातार कलियाँ बने, इसके लिए किस खाद को दे सकते हैं और गुलाब के पौधे पर न्यू बेसल शूट्स लेने के लिए हम किस तरीके से केयर करेंगे, आज के वीडियो को देखने से गुलाब से जुड़ी हुई जितनी भी प्रॉब्लम्स हैं वो सॉल्व हो जाएँगी। और सर्दियों में खासकर नवंबर दिसंबर में गुलाब से ज़्यादा फ्लावरिंग कैसे ले सकते हैं, आज के वीडियो में आपको मालूम होगा। गुलाब के पौधे को अभी आप नर्सरी से ख़रीद सकते हैं, बहुत सारी वैरायटी अभी नर्सरी पर है। आप इंग्लिश रोज़ भी ले सकते हैं और देसी गुलाब भी ले सकते हैं। गुलाब के पौधे को वैसे तो पूरे दिन के सनलाइट में रखना होता है, लेकिन जब कभी गुलाब पर दोबारा फ्लावरिंग होने लगे और कलियाँ बनने लगें, छोटी हैं कलियाँ जब तक, तो इसे सिर्फ मॉर्निंग के सनलाइट में ही रखना होता है। नहीं तो कई बार मैंने देखा है कि पौधा झुलस भी जाता है। तो वैसे गुलाब को सर्दियों में आप पूरे दिन के सनलाइट में रखिए, लेकिन जब कली अभी छोटी बनी है, न्यू कली है, एक या दो दिन हुए कली बने हुए, तो थोड़ा सा शेड प्रोवाइड करना ठीक रहता है। यदि आप न्यू गुलाब का पौधा लेकर के आ रहे हैं तो आप कम से कम आठ इंच और ज़्यादा से ज़्यादा पंद्रह इंच के कंटेनर में टेरेस पर या बालकनी में गार्डनिंग कर रहे हैं तो आप ज़रूर लगाएँ। गुलाब को आप ज़मीन में लगा सकते हैं। गुलाब को डीप लेंथ वाली, गहराई वाली जगह पसंद है, यानी कि यदि पॉट भी ले रहे हैं तो किस तरीके के पॉट का चुनाव करेंगे ये भी जान लीजिए। गुलाब को हमेशा थोड़े गहरे वाले पॉट में लगाइए, यानी कि यदि आठ इंच का पॉट है तो ब्रॉड ना हो, ब्रॉड मतलब आप समझ रहे होंगे मैं क्या कहना चाह रही हूँ, चौड़ाई कम हो और डीपनेस ज़्यादा हो, क्योंकि इसकी जड़ें थोड़ी सी आप कह सकते हैं ज़मीन में ज़्यादा फैलती हैं, तो गुलाब को हमेशा डीप कंटेनर में लगाना ठीक रहता है। अब बात करते हैं कि गुलाब के लिए किस तरीके से पॉटिंग सॉइल तैयार करेंगे। आप कोई भी पॉटिंग सॉइल बना रहे हैं रोज़ के लिए तो ये बात ध्यान रखें कि जो कॉम्पोस्ट है यानी नाइट्रोजन वाला जो खाद है वो ज़्यादा मात्रा में होनी चाहिए, क्योंकि गुलाब को नाइट्रोजन ज़्यादा चाहिए और गुलाब हेवी फीडर होते हैं और रिच फर्टिलाइज़र मांगते हैं। तो आप हमेशा यदि फोर्टी परसेंट आपके पास गार्डन सॉइल है तो उसमें आप फिफ्टीन फिफ्टीन कॉम्पोस्ट और सैंड मिला लीजिए, बाकी के रेशियो में जो टेन परसेंट है उसमें कोई भी कैल्शियम ले सकते हैं, क्योंकि कैल्शियम की, कैल्शियम नाइट्रेट की गोलियाँ या स्टोन डस्ट कैल्शियम के बहुत सारे स्रोत हैं, या फिर आपके पास ये दोनों चीज़ें नहीं हैं तो अंडे यदि आपके घर में यूज़ होते हैं तो जाहिर है अंडे के छिलके को तो हम फेंक ही देते हैं, उसको अच्छे से वॉश कर लीजिए, एक दो दिन धूप में रखिए और फिर उसे मिक्सर में आप ग्राइंड कर दीजिए। वो जो पाउडर है वो बिल्कुल कैल्शियम का एक बहुत ही घरेलू और अच्छा स्रोत होगा, उसे टेन परसेंट मिला लीजिए और फिर आप देखिए आप गुलाब के लिए एक बहुत अच्छी भुरभुरी मिट्टी तैयार करेंगे। देखिए यहाँ मैं ये दिखाने की कोशिश कर रही हूँ कि नीचे से जो एक इंच जड़ें होती हैं, जहाँ जो ग्राफ्टेड एरिया है, उसके नीचे यदि कोई भी आप कह सकते हैं न्यू शूट्स आ जाती हैं, न्यू ब्रांच निकल रही है, तो उसे आप कट कर देंगे, क्योंकि फिर वो जो ब्रांच है उस पर कभी भी कली तो नहीं बनेगी, लेकिन वो आपके नॉर्मल इस पौधे से बहुत ही लंबा हो जाएगा और फिर धीरे-धीरे पौधा वो ख़राब हो जाएगा। तो ग्राफ्टेड एरिया के नीचे कोई भी शूट्स हैं तो उसे आप ज़रूर कट करके उसी वक्त हटाइए। उस दो इंच के एरिया को आपको एकदम क्लीन रखना है। अगली चीज़ ये है कि सर्दियों में जो डाईबैक की प्रॉब्लम है गुलाब में बहुत ज़्यादा होती है। गुलाब में सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम डाईबैक की ही होती है। तो डाईबैक से बचने का एक ही तरीका है कि आप फंजीसाइड या फिर घरेलू फंजीसाइड हमेशा यूज़ किया करें। पत्तियां यदि बहुत ज़्यादा इस तरीके की हो रही हैं जो मैं आपको दिखा रही हूँ अभी, जैसे ड्राई हो रही हैं, तो जब तक नीचे से न्यू शूट्स नहीं आ रही हैं, न्यू लीव्स नहीं आ रही हैं, तब तक आप इसे काटेंगे नहीं। इसके पीछे रीज़न है, कई लोग जब पत्तियां थोड़ी ख़राब होती हैं कट कर देते हैं, तो पूरा असर जो है पौधे पर आता है, क्योंकि लीव्स के द्वारा ही जो प्लांट्स होते हैं वो भोजन आप कह सकते हैं क्लोरोफिल की क्रिया करते हैं। तो यदि आप पत्तियों को हटा देंगे तो वो पौधा अपने आप ही मरने लगता है। तो यदि आपके गुलाब में ये वाली प्रॉब्लम आ रही है कि पत्तियां थोड़ी जल रही हैं, तो न्यू शूट्स आने का इंतज़ार कीजिए, उसके बाद पुराने वाले को हटाइए। देखिए जैसे मेरे गुलाब में अभी आपको दिख रहा है न्यू शूट्स आ रही हैं और बहुत सारी न्यू लीव्स आने लगी हैं। अब न्यू लीव्स के लिए हम क्या करेंगे और किस तरीके का फर्टिलाइज़र देंगे ये आगे मैं आपको बता रही हूँ। आपको चाहिए कंपोस्ट किसी भी तरीके का, या तो आप वर्मी कंपोस्ट लीजिए या फिर आप सबसे बेहतर है काउ डंग मैन्योर ले लीजिए, और वो कम से कम छः महीने साल भर पुराना होना चाहिए। लेकिन ये जो कंपोस्ट है इसको यदि आप खाली ऐसे ही यूज़ करेंगे और जैसे और सभी पौधों में करते हैं तो ये ज़्यादा असरदार नहीं होगा। इसको ज़्यादा बेनिफिशियल बनाने के लिए आपको क्या करना है, आपको एक चम्मच लेना है नीम की खली और ये करीब एक छोटा स्पून आपको लेना है कैल्शियम नाइट्रेट की गोलियां। बहुत आसानी से ये तीनों ही खाद आपको नर्सरी पर मिल जाएंगे, क्योंकि मैंने नर्सरी से ही लिया है तो मुझे पता है नर्सरी पर ये बहुत अच्छे से आपको आसानी से मिल जाएगा। जो ये कैल्शियम नाइट्रेट है ये आधा केजी का पैकेट I think hundred rupees में मिलता है, और जो काउडंग मैन्योर है ये चालीस या पचास रुपीज़ के जी मिल जाएगा। नीम खली का दाम मैं भूल गई हूँ। अब आपको क्या करना है, ये तीन गमले के लिए मैं आपको बनाकर दिखा रही हूँ। ये जो प्रोपोर्शन मैंने आपको बताया है इसको बढ़ाना और घटाना फ्रीक्वेंसी पर डिपेंड करता है कि आप कितना खाद और कितनी मात्रा में देते हैं। मान लीजिए पंद्रह दिन पहले ही आपने बहुत अच्छे से फर्टिलाइज़ किया है तो अगले पंद्रह दिनों के बाद आप थोड़ा कम भी फर्टिलाइज़ कर सकते हैं। इसे एक लीटर पानी में आप तीन चार घंटे के लिए भिगो दीजिए। भिगोने का प्रोसेस इसलिए है कि जड़ों तक आसानी से पहुंच जाए, फंगस ना लगे। नीम खली तो आपको पता ही है कि आपके पौधे को स्वस्थ रखने में मदद करता है, और नीम खली सिर्फ एक आप कह सकते हैं फंजीसाइड की तरह ही नहीं काम करेगा, ये जड़ों को स्वस्थ रखने और फैलाने में और मिट्टी की उर्वरक क्षमता को बढ़ाने में मदद करता है। उसके पहले, खाद देने के पहले आप इस तरीके से गुड़ाई कर लीजिए जो मैं करके आपको दिखा रही हूँ। अब जो वो खाद रेडी हुआ है उसे आप एक लीटर पानी में या डेढ़ लीटर पानी में मिला लीजिए, जितनी आपकी गमले की रिक्वायरमेंट है। मिला करके और अच्छे से गमले में आप वाटरिंग कर दीजिए। इससे क्या होगा कि एक तो बहुत जल्दी एक ही दिनों में लिक्विड जो है पहुंच गया आपके जड़ों तक, तो असर शुरू हो जाएगा। दूसरी चीज़ ये है कि लिक्विड फर्टिलाइज़र हम उस हालत में देते हैं जब मुझे पौधे को वाटरिंग करनी है, यानी कि मिट्टी जो है ड्राई है ऑलरेडी, तभी आप लिक्विड फर्टिलाइज़र देंगे। यदि आप ये खाद दे रहे हैं तो मेक श्योर कीजिए कि मिट्टी ड्राई होनी चाहिए पहले से, यानी एक दिन पहले आपने पानी दिया है, आज के दिन में नहीं दिया है। एक और इंपॉर्टेंट बात है गुलाब के लिए, गुलाब को ट्रिमिंग बहुत नहीं पसंद है। जैसे मैं और पौधों के लिए आपको बताती रहती हूँ कि थोड़ा सा ट्रिम कर दीजिए, गुलाब को बहुत ज़्यादा ट्रिमिंग नहीं चाहिए, लेकिन इसमें डेड हेडिंग करनी पड़ती है। जो फ्लावर खिल चुका है एक या दो दिन या तीन दिन के बाद जब आपको उन फूलों को हटाना है तो वो अपने आप झड़े, उसके पहले आप नीचे से उसे कट करेंगे, दो तीन इंच नीचे से कट कर देंगे तो वहाँ से नई ब्रांच निकल आएगी। जिस तरीके से पानी देकर मैं आपको दिखा रही हूँ कि जब भी हम पानी डाल रहे हैं तुरंत पानी मिट्टी में एब्जॉर्ब हो जा रहा है। यही सिचुएशन होना चाहिए आपके साथ भी कि जब पानी दें तुरंत गमले में पानी एब्जॉर्ब हो जाए। यदि पानी ऊपर ही जमा रहता है पाँच मिनट या दस मिनट, तो आप समझ लीजिए कि आपके गमले की जो मिट्टी है वो पूरी तरीके से आप कह सकते हैं वेल ड्रेन नहीं है, तभी वो पानी को ऊपर रख रहा है और पानी जल्दी अंदर नहीं जा रहा है। ऐसे सिचुएशन में आप ऊपर से गुड़ाई करके फ्रेश मिट्टी मिला लीजिए। अभी ये समय नहीं है कि आप रीपॉट करेंगे अपने पुराने पौधे को, न्यू पौधे को तो लगा सकते हैं, लेकिन फैब तक आपको वेट करना पड़ेगा। ऐसा नहीं है कि अभी आप रिपोर्ट करेंगे तो पौधा मरेगा, लेकिन कई बार मैंने देखा है फिफ्टी परसेंट पौधा सर्वाइव नहीं भी कर पाता है। वाटरिंग डेली कीजिए और फुल सनलाइट में रखिए अपने गुलाब को। इस तरीके से गुलाब पर आप बहुत ही अच्छी फ्लावरिंग विंटर्स में ले पाएंगे। मुझे उम्मीद है जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। जानकारी अच्छी लगती है तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।